नमस्तार दोस्तो इस छोटे से वीडियो में मैं आपको एक ऐसे काम की चीज बनाने का इस्पेसल तरीका बताने जा रही हूँ जिसका यूज आप हर जगा कर सकते हैं जैसे पराठे, पकोड़े और भी कई चीजों के साथ ये आपके खाने का सौद और भी बढ़ा देगा पनाने के लिए एक कप फ्रेश्ट दही, आधा कप अरिधनिया, नमक, स्वादनुसार, चार से पाँच लहसुन की कलिया, हाफ टीजब्स जीरा, हरी मिर्च, स्वादनुसार जार में हरी मिर्च और लहसुन को काटकर डालें हरी धनिया को भी काटकर यूज करें इससे पीसने में आसानी होती है half teaspoon जीरा एड़ करें यहां आप fresh दही का ही यूज करें आधा दही डालना है पूरा नहीं डालेंगे ऐसा करने से हरी धनिया अच्छे से पिस जाती है आधा दही डालने से पूरा यदि दही डाल देंगे आप तो अच्छे से पिस नहीं पाएगा इसमें नमक स्वादनुसार एड़ कर दें आप इसे पिस लें अब ये देखिए ये अच्छे से बारिक पिस गया है हरी धनिया हरी मिर्च और लहसुन अब इसमें ये बचा हुआ दही है वो आड़ कर दें और इसे आप अच्छा पीस लें आपको यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब करें ये पिसकर तयार है ये मसालेदार दही बनकर तयार है आप इसे जरूर ट्राय करें ओके फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं बाई बाई